So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे Indian Oil Corporation लिमिटेड के साथ। आईओसी की अगर हम बात करें तो आज काफ़ी हद तक तेजी हमें देखने को मिली। तेजी के पीछे का रीज़न मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, बट उससे पहले जो लेवल हमने कल डिस्कस किए थे उसके हिसाब से आईओसी में काफ़ी हद तक मोमेंटम हमें नजर आया है। आईओसी की अगर हम बात करें तो आज इसने एक सौ अस्सी रुपये चौहत्तर पैसे के लेवल पे क्लोजिंग दी। रिटर्न्स की अगर बात की जाए तो 3.71% के अराउंड तक अगर आप देखोगे तो स्टॉक में काफ़ी अच्छे मोमेंटम्स नजर आए हैं। और वही अगर देखें पिछले पाँच दिनों में स्टॉक में काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को मिले, बट कल से स्टॉक जो है काफ़ी हद तक एक अच्छी रैलीज जो है बताता हुआ हमें नजर आया। वही अगर हम बात करें न्यूज़ की तो यहाँ पर आईओसी ही नहीं दूसरे शेयर्स भी बड़े हैं जो ऑयल सेक्टर से रिलेटेड है, जैसे एचपीसीएल की बात की जाए या फिर बीपीसीएल की बात की जाए तो इन शेयर्स में भी तेज़ी नज़र आई और इनमें एक मेन फैक्टर नज़र आता है क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल के जो प्राइसेस है उनमें हमें डाउनफॉल देखने को मिला, जिस वजह से यहाँ पर जो ऑयल सेक्टर से रिलेटेड जो भी शेयर्स है, जैसे यहाँ पर बात की जाए एचपीसीएल की तो एचपीसीएल भी आप देख सकते हो लगभग चार सौ अड़तालीस रुपये पचास पैसे तक क्लोजिंग देता हुआ नजर आया, थ्री पॉइंट फोर्टी रुपीज़ के अराउंड तक की इसमें बढ़त देखने को मिली। बीपीसीएल की बात करें तो बीपीसीएल में भी आप क्लियरली देख सकते हो तीन सौ इकसठ रुपये बीस पैसे के लेवल पे क्लोजिंग मिली और तीन रुपये पचानवे पैसे के अराउंड तक की बढ़त देखने को हमें मिलती है। तो इन जो यहाँ पर जो भी इस सेक्टर से रिलेटेड जो भी शेयर्स है उनमें हमें तेज़ी नज़र आई है और एग्जैक्टली आईओसी में भी ये बढ़त जो है देखने को हमें मिली है और आगे भी उम्मीद है कि स्टॉक में जो रैली है वो कंटिन्यू हो और जो बड़े-बड़े फर्म्स की ओर से जो बड़े-बड़े टारगेट्स दिए जा रहे हैं, जैसे मॉर्गन स्टैनली के बारे में मैंने बताया था कि दो सौ रुपये के अराउंड तक के जो टारगेट्स हैं मॉर्गन स्टैनली की ओर से भी यहाँ पर दिए जा रहे हैं। और साथ ही अगर हम देखें और एक बड़ी न्यूज़ मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर अगर आप देखोगे एक बड़ी रिपोर्ट सामने आ रही है जिसमें दो सौ रुपये का टारगेट हमें देखने को मिलता है। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें जो आईओसी है इसमें कुछ टारगेट्स यहाँ पर दिए जा रहे हैं। एटी नाउ की वेबसाइट पे चीज़ें अवेलेबल है। According to a market expert जो प्रशांत जी हैं उनकी ओर से यहाँ पर अगर आप देखोगे टारगेट दिया जा रहा है कि स्टॉक जो है अगर एक सौ पचासी का लेवल ब्रेक करता है तो एक सौ नब्बे से दो सौ रुपये के जो लेवल है यहाँ तक जा सकता है। और इनकी ओर से जो स्टॉप लॉस रिकमेंड किया गया है वो 170 से एक सौ रुपये के अराउंड तक का है। तो इनकी ओर से टारगेट दिए जा रहे हैं। और क्या आईओसी में ये टारगेट क्या इजी तरीके से अचीव हो सकते हैं, क्या इन लेवल्स तक ये स्टॉक जाएगा या नहीं, आगे इसके लेवल्स हम देखेंगे। आईओसी में आगे बढ़े, बट उससे पहले अगर देखिए इसमें कुछ डेट है जो काफ़ी हद तक आईएमपी है, जैसे 8 सितंबर 2024 ये तारीख इसके लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखिए कंपनी की ओर से 12 जुलाई 2024 इसके dividend की एक्स dividend अनाउंस की गई थी। यानी यहाँ पर अगर देखिए 12 जुलाई से पहले जिन जिन लोगों ने इसे बाय किया है, 12 जुलाई से पहले जिन जिन लोगों ने यहाँ पर आईओसी को ख़रीदा है तो उन्हें सात रुपये पर इक्विटी शेयर का जो dividend है वो मिलेगा। सात रुपये पर इक्विटी शेयर जो है आपके अकाउंट में जो पैसा है वो ट्रांसफ़र किया जाएगा और जो पेमेंट डेट है इसकी वो यहाँ पर फिक्स की गई है 8 सितंबर 2024, यानी 8 सितंबर 2024 जो है इस जिन जिन लोगों को dividend का पैसा अभी तक नहीं मिला है, जिन जिन लोगों के अकाउंट में अभी तक जो पैसा ट्रांसफ़र नहीं किया गया वो 8 सितंबर 2024 तक फाइनली आएगा ही आएगा। तो ये डेट भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ पर इन पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान दो। और साथ ही अगर हम बात करें आईओसी में वॉल्यूम काफ़ी हद तक यहाँ पर काम कर रहा है, वॉल्यूम यहाँ पर तगड़ा है, लगभग पाँच करोड़ के अराउंड तक अगर आप देखोगे तो आज हमें ट्रेड वैल्यू देखने को मिलता है जो काफ़ी बड़े नंबर्स है। पाँच करोड़ लोगों की ओर से अगर देखें बाय यहाँ पर स्टॉक को उठाया गया और वही अगर देखें एटी परसेंट लोग पॉजिटिव है, जिसमें सिक्सटी परसेंट लोग बाय और ट्वेंटी परसेंट लोग होल्ड करने के लिए भी यहाँ पर कहते हैं। तो लेवल किस तरीके से काम कर रहे हैं उन चीज़ों के ऊपर भी हम एक बार फोकस कर लेते हैं कि आईओसी के जो लेवल है वो किस तरीके से काम कर रहे हैं। तो कल जो पॉइंट हमने डिस्कस किए थे उसके हिसाब से स्टॉक ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर बताया है। आ, बिल्कुल कल यहाँ पर हमने अगर देखें तो कुछ लेवल आपके साथ शेयर किए थे, कुछ लेवल्स हमने अपडेट किए थे। उन लेवल के हिसाब से अगर आप देखो तो आईओसी ने काफ़ी शानदार ब्रेकआउट दिया और आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक ऊपर की ओर भी गया है। यहाँ पर मैंने कहा था कि स्टॉक में अगर देखें इस पर्टिकुलर रेंज से एक रेजिस्टेंस है फेस कर रहा है और यहाँ से जो गिरावट है काफ़ी हद तक देखने को मिली और बट 175 के अराउंड तक का जो लेवल है, पहले भी हमने डिस्कस किया था कि एक सपोर्ट लेवल है। एग्जैक्टली यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया और शेयर ऊपर गया। फिर यहाँ से अगर आप देखोगे स्टॉक ने अगेन एक रेजिस्टेंस फेस किया, जहाँ यहाँ पर भी रेजिस्टेंस फेस किया था, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस फेस किया था। तो मल्टीपल टाइम यहाँ पर अगर आप देखो तो स्टॉक गिरता हुआ भी हमें नजर आया है और यहाँ पर एक गैप अप भी हमें देखने को मिला और इस गैप अप के बाद जो है स्टॉक में काफ़ी हद तक एक अच्छी रैली भी नजर आई, स्टॉक में एक अच्छी बढ़त भी हमें देखने को मिली। और वही अगर देखें इसी सपोर्ट के साथ यहाँ पर आप देखो यही रेंज पे जहाँ पर मैंने डिस्कस किया था कि यहाँ पर एक ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक ऊपर जाएगा और एग्जैक्टली 180 का लेवल हमने डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियो में कि अगर 180 को ब्रेक करता है तो एक अच्छी रैली आएगी।
और अभी अगर देखें जो एक्सपर्ट्स है प्रशांत, उनकी ओर से कहा गया कि 185 का लेवल भी इंपॉर्टेंट है। अगर इसे ब्रेक करता है तो ये 200 या फिर 190 के अराउंड तक के जो लेवल्स है, इन लेवल्स को भी अचीव कर सकता है। तो ये पॉइंट भी ध्यान में रखो, ये जो लेवल है ईजी अचीव हो सकता है। तो कल यहाँ पर अगर देखें सस्टेन करने के लिए थोड़ा डाउन साइड की ओर आएगा, बट वही अगर आप देखो जो ऊपर की रेंज है, एक रेंज भी इंपॉर्टेंट हमारे लिए रहेंगी, क्योंकि इस रेंज का अगर ब्रेकआउट ये शेयर दे देता है, यानी इस रेंज के ऊपर अगर सस्टेन कर जाता है तो यहाँ से एक अच्छी रैली जो है, अच्छे रिटर्न जो है देखने को हमें मिल सकते हैं। तो इस पॉइंट के ऊपर भी जो है आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मैंने ए पॉइंट कल भी डिस्कस किए थे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो IOC जो है, Indian Oil Corporation लिमिटेड जो है, एक रेंज के अंदर ये फंसा हुआ है। जब तक ये इस रेंज के अंदर फंसा हुआ है तब तक आप यहाँ पर पॉजिटिव नहीं रह सकते, और इसने बिल्कुल इस रेंज को ब्रेक करने की यहाँ पर कोशिश की है। और 185 का जो लेवल है, इस लेवल को अगर ब्रेक करता है तो बिल्कुल यहाँ पर इन पर्टिकुलर पॉइंट के अराउंड जाने की ये कोशिश कर सकता है। तो इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ से जो बड़े टारगेट्स है वो अचीव हो गए ही हो गए। और यहाँ से भी अगर मैं एक ट्रेड लाइन बनाऊँ तो बिल्कुल एक सपोर्ट भी हम इसे कह सकते हैं। अगर ये डाउन भी आया तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे सपोर्ट लेगा ही लेगा। तो यहाँ पर आप ध्यान दो कि ऊपर से एक रेजिस्टेंस है और डाउन साइड की ओर से स्टॉक में अगर आप देखो तो एक सपोर्ट है। इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर स्टॉक ने ब्रेकआउट दे दिया तो एक अच्छी रैली, एक अच्छे मोमेंटम्स जो है स्टॉक में हमें देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल इन पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान दे सकते हो। और वही अगर आप देखोगे जो ऑयल एंड गैस इंडेक्स है वो किस तरीके से काम कर रहा है, वो पॉइंट भी इम्पोर्टेंट है, तो हम देख लेते हैं। Oil and gas, Nifty oil and gas की अगर हम बात करें तो आज इसमें काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम हमने देखे। बट वही अगर देखें जहाँ ऑयल एंड गैस जो सेक्टर है वो यहाँ पर गैप अप तो हुआ आज। आफ्टर गैप अप यहाँ पर अगर देखें हल्का ही गैप अप हुआ था, ज़्यादा बड़ी बढ़त नहीं थी, बट जो रेंज ऊपर से जो थी वहाँ से इसने अगर देखें सस्टेन डाउन साइड की ओर आया, फिर ऊपर गया, फिर अगेन जो फॉल है वो कंटिन्यू देखने को हमें मिला है। तो ये ज़्यादा पॉजिटिव रहा नहीं है, यानी जो न्यूज़ है उसका काफ़ी हद तक अगर आप देखो एक strong effect in particular shares के ऊपर पड़ा है। और अभी अगर देखें इस इंडेक्स की भी अगर हम बात करें तो आपको इस इंडेक्स में इन पर्टिकुलर ट्रेड लाइंस पे ध्यान देना होगा। और साथ ही डाउन साइड की ओर से अगर देखें तो अभी एक सपोर्ट शो करता हुआ ये शेयर हमें नज़र आ रहा है। तो एक proper falling wedge type pattern जो है स्टॉक में हमें देखने को मिलता है। और इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न में अगर आप देखो तो ऊपर से रेजिस्टेंस है और डाउन साइड की ओर से सपोर्ट, और इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते स्टॉक में अगर अपसाइड का ब्रेकआउट मिला तो एक अच्छी रैली, एक अच्छी बढ़त जो है हमें इजी तरीके से देखने को मिल सकती है। इसके ऊपर भी आप ध्यान रखो। तो 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर तो एक proper falling wedge type pattern है, तो वेट करो, एक प्रॉपर ब्रेकआउट का अच्छे रिटर्न्स आपको मिल सकते हैं।
अब बात करते हैं एक यहाँ पर एक ऐसे शेयर की जिन्होंने बोनस का अनाउंसमेंट किया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की ओर से अगर देखिए finally one S to one का वन एस टू वन के रेशियो के साथ यहाँ पर बोनस के अनाउंसमेंट कर दिए गए। और बिल्कुल रिलायंस इंडस्ट्री अगर देखें इसमें एक बढ़त भी आज देखने को मिली, जैसे ही बोनस का अनाउंसमेंट किया, यानी एक शेयर अगर आप रिलायंस का खरीदते हो तो उसके ऊपर आपको एक बोनस का शेयर भी मिलेगा, तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो है हम डिस्कस कर चुके हैं इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट अगर आप कर रहे हो तो इनका एनालिसिस भी करना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Thank you.